दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Nmms exam का पेपर यानी national means cum merit scholarship परीक्षा 2023-24 का पूरा पेपर बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा देखना और सेम यही पेपर आपके एग्जाम में आने वाला है, तो इसके लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों अगर आपने हमारी पिछली वीडियोस नहीं देखी तो उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जल्दी से आप अपने एग्जाम से पहले उन वीडियोस को जरूर देखना। और दोस्तों एक और बात काम की है, तो दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो बताने वाला हूं कि आप एक दिन में ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे आप Nmms exam में पास हो सके। दोस्तों वो तो आप सभी को पता है कि कोई भी ऐसा विद्यार्थी नहीं है जो एक दिन में Nmms exam या किसी भी एग्जाम की तैयारी करके इस एग्ज़ाम को पास कर दे। लेकिन दोस्तों हम एक दिन में कुछ ट्रिक्स एंड टिप्स को जान सकते हैं जिससे हम कुछ हद तक अपने स्कोर को इंक्रीज कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप उस वीडियो को ज़रूर देखना। उस वीडियो अगर आप वो वीडियो चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Nmms exam के सेट पेपर में साइंस के क्वेश्चन करवाने वाला हूं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। वनों द्वारा निम्न में से कौन सी प्रक्रिया की रोकथाम होती है? यानी दोस्तों ये क्वेश्चन कह रहा है कि आपको वनों द्वारा वन लगाकर आप किस प्रक्रिया की रोकथाम कर सकते हैं? बाढ़ की कर सकते हैं, मृदा अपरदन की, या स्थलीय जल का स्तर, या ये सभी। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, निम्न में से क्या वनों द्वारा नहीं होता? औषधि पादपों की प्राप्ति, झरनों के पानी का बचाव नियंत्रित करना, बाढ़ की परिस्थितियां कम करना, या जल का अवशोषण करना एवं स्थलीय जल के स्तर को बनाए रखना। तो क्वेश्चन नंबर दो का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, झरनों के पानी का बहाव नियंत्रित करना। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, निम्न में से कौन सा उत्पाद वन से प्राप्त नहीं होता है? शहद, औषधि, गोंद, अदरक। इसका आंसर तो आप आसानी से दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अदरक। अदरक वन से प्राप्त नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर चार, क्योंकि अदरक एक खुद जड़ है। क्वेश्चन नंबर चार, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? वनों को लकड़ी के लिए काटा जा रहा है, वनों को कागज के लिए काटा जा रहा है, वनों को रबड़ उत्पाद बनाने के लिए काटा जा रहा है, या वनों को ईंधन प्राप्ति के लिए काटा जा रहा है। इसका सत्य कथन नहीं है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वनों को रबड़ उत्पाद बनाने के लिए काटा जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी। तो चलिए दोस्तों आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्न में से कौन वनों की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है? यह खाद्य, आवास, जल एवं औषधि प्रदान करता है, यह मृदा अपरदन को कम करता है, यह बाढ़ को रोकता है, या उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, निम्न में से कौन जंतु उत्पाद है? गोंद, काजू, शहद, रबड़। यानी दोस्तों जो जंतुओं से बनाया जाता है वह कौन सा उत्पाद है, इसे तो आप अच्छी तरह से जानते हैं। इसका आंसर आप कमेंट में देंगे। देखें देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर सही बताते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। तो दोस्तों इसमें क्या है कि वन एवं पेड़ वातावरण का प्रदूषण कम करते हैं। वन एवं पेड़ वातावरण का प्रदूषण कम करते हैं। जुलाई माह में लाखों की संख्या में पेड़ों का रोपण किया जाता है। यह अवसर कहलाता है वन संरक्षण दिवस, वृक्षारोपण दिवस, वन महोत्सव या वन्य जीवन सप्ताह। तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वन महोत्सव। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ में क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? वन मृदा का अपरदन से बचाते हैं, वन में पादप और जंतु एक दूसरे पर निर्भर नहीं होते हैं, वन जलवायु और जल चक्र को प्रभावित करती है, या मृदा वनों की वृद्धि और पुनर्जनन में सहायक होती है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वन में पादप और जंतु एक दूसरे पर निर्भर नहीं होते हैं। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? एक से सात जनवरी को, एक से सात जुलाई को, एक से सात मार्च को या एक से सात अक्टूबर को। तो क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, एक से सात अक्टूबर को। तो आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस, इसमें क्या है कि निम्नलिखित राज्यों में से किसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई? तो दोस्तों योजना से हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने वाला है। इसमें क्या कि उत्तर प्रदेश द्वारा, मध्य प्रदेश द्वारा, हिमाचल प्रदेश द्वारा या अरुणाचल प्रदेश द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर दस का आंसर है option number C, Himachal Pradesh द्वारा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वन महोत्सव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वृक्षारोपण से। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, इसमें क्या कि वन्य जीवन है, प्राकृतिक आवास में कोई भी जीव, शिकार करने वाले जंतु अपने प्राकृतिक आवास में, कोई भी जंतु अपने प्राकृतिक आवास में या आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण पादप एवं जंतु। तो क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वन्य जीव हैं प्राकृतिक आवास में कोई भी जंतु। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, वन्य जीवन प्रतिदिन कम होने का मुख्य कारण है। तो दोस्तों इसका मुख्य कारण है प्राकृतिक आवास का नष्ट होना। तो आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। तो दोस्तों इसमें क्या कि चिपको आंदोलन किस वर्ष में हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में, वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में, वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में या वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में? तो दोस्तों ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएगा। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ तिहत्तर में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, राष्ट्रीय उद्यान के लिए सत्य है शिकार खेलना, पशु चराना, फसल बोना या ये सभी वर्जित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर है ऑप्शन नंबर डी ये सभी वर्जित है। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत में बनने वाला प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? गिर, काजीरंगा, कान्हा या जिम कार्बेट? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर है option number D Jim Corbett. आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सतारह। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सतारह में क्या है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? आसोम, असम में, आसोम नहीं है दोस्तों असम, असम में, गुजरात में, महाराष्ट्र में या पंजाब में? तो क्वेश्चन नंबर सतारह का आंसर है ऑप्शन नंबर ए असम में। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है भोजन, औषधि, औद्योगिक उपयोग या पारिस्थितिक तंत्र का संतुलन। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर है ऑप्शन नंबर डी पारिस्थितिकी तंत्र का संतुलन। आगे हम देखते हैं question number उन्नीस, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उपस्थित है उड़ीसा में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में या हिमाचल प्रदेश में? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर है ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश में। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान स्थित है उत्तर प्रदेश में, केरल में, महाराष्ट्र में या पश्चिम बंगाल में? तो सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों यह है पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर है दोस्तों? पश्चिम बंगाल में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, वर्तमान में भारत में वन्य जीव अभयारण्यों की संख्या है चार सौ चालीस, पाँच सौ बीस, चार सौ अड़तालीस या पाँच सौ। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर है ऑप्शन नंबर ए चार सौ चालीस। वर्तमान में भारत में वन्य जीव अभ्यारण्यों की संख्या चार सौ चालीस है। तो दोस्तों मैंने काफ़ी वीडियोस ट्रिक्स एंड टिप्स के ऊपर बताई बताई हुई है, जिनको फॉलो कर कर आप Nmms exam को बिना पढ़े भी पास कर सकते हैं, कुछ हद तक अपने स्कोर को इंक्रीज कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो उन्हें जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।